Hello guys, welcome to your YouTube channel market mover. देखिए, एक आज ऐसी कंपनी के बारे में बात करूंगा जो हमारे चैनल पे एकदम फर्स्ट फर्स्ट आपको बता रहा हूं। और देखिए, इस स्टॉक पे हो सकता है मोमेंटम यहाँ से कंटिन्यू देखने को मिले, because lockdown का जो सीधा सीधा असर पड़ा है, दो कंपनीज़ को ज़बरदस्त पड़ी थी। पहला IRCTC और ये एक दूसरा सेक्टर जहाँ से एक टॉप क्लास की कंपनी, इस सेक्टर की लीडर, एविएशन सेक्टर की लीडर कंपनी। मैं बात करूंगा आज उस स्टॉक के बारे में जिसमें कुछ आपको फ्यूचर आउटलुक की बातें आज निकल के आई है और न्यूज़ के माध्यम से हो जैसे भी हो, स्टॉक की अगर मैं कहानी दिखाऊं तो आपको नज़र आएगा कि इस साल अगर इन सभी स्टॉक्स पे इतना प्रेशर पड़ने के बाद भी स्टॉक ने अपने आप को गजब का सस्टेन किया है 1400 और 1500 के लेवल पे। और देखिए, एक चैनल पे ट्रेड कर रहा और चैनल के हाई पे है। अगर ये हाई को ब्लीच करता है, जो कि पॉसिबल है, because आपको पता होना चाहिए कि लॉकडाउन धीरे धीरे करके खुल रहे हैं और जब लॉकडाउन खुलेंगे तो क्या होंगे इन सभी कंपनीज। मैं नाम दिखाऊंगा तभी आप तुरंत नाम देख के भाग जाएंगे, इसीलिए मैं आपको पूरी डिटेल्स बताना चाहूँगा। देखिए, वीडियो में स्टॉक का दिखाने से पहले मैं एक चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा। हमने अपने चैनल पे ज्वाइन वाला सेक्शन एक अलग किया जिस पे हमारे साथ बहुत सारे लोग ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं। सिर्फ 159 पे आपको ये सब्सक्रिप्शन मिल रहा, तो ज्वाइन कीजिए with credit card, debit card और मास्टर मास्टर कार्ड, और सिर्फ 159 पे आपको मिलेगी चैनल पे बहुत सारे अपडेट्स। देखिए, मैंने आज सुबह को एक वीडियो पोस्ट किया जिसमें IRCTC और एक स्टॉक के बारे में बताया था। IRCTC को आज के लिए बताया था कि आज इसमें तेज़ी आएगी। जो हमारी 2000 वाली वीडियो की सीरीज थी वो आपको नहीं मिल रही होगी, मेंबर्स को मिल रही है। और अगर आप भी पाना चाहते हैं ये वीडियो तो ज़रूर हमारे चैनल के मेंबरशिप सेक्शन को ज्वाइन कीजिए। सबसे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा कि ये जो 159 का चार्जेज है, ये कॉल या टिप्स प्रोवाइड करवाने के लिए नहीं है। ये आप हमारे साथ जुड़ेंगे इसके लिए है, ताकि मैं आपका हर कमेंट का जवाब दे पाऊँ। देखिए, दो घंटा पहले हमें बहुत सारे लोगों ने रिप्लाई किया था, उन सभी को हमने रिप्लाई किया है। और देखिए, मैं ये नहीं खुद से नहीं कह रहा हूँ, आप स्क्रीन पे खुद देख पा रहे होंगे संजय जी ने क्या कमेंट लिखा, आपकी खोज बहुत अच्छी है और हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है इससे। आप देखिए यहाँ पे स्क्रीन पे, तो ये सभी जो सुविधाएं हैं अगर आप चाहते हैं तो हमारे साथ जुड़ के ले सकते हैं। इसे कॉल से टिप्स प्रोवाइड करवाने की बिल्कुल आप भूल न कीजिएगा, ये आपकी मर्जी होगी। बाकी चैनल के सारे कंटेंट फ्री है। मैं बात कर रहा हूँ none other than Inter Globe Aviation Limited. ये पब्लिक लिमिटेड कंपनी है और ये जो इनकॉर्पोरेटेड हुई जैन 2004 पे, private limited in under the provision of the Companies Act applicable in India.
2011 में ये पब्लिक कंपनी बनी अगस्त के और listed National Stock Exchange and Bombay Stock Exchange November 2015 पे। IndiGo is the largest passenger airlines और इनके पास डोमेस्टिक एयर ट्रेवल मार्केट का लो कॉस्ट कैरियर है। फोकस ऑन our जो आ, पहले की जो एयरलाइंस थी और जब इंडिगो आया था तब अगर कंपेयर किया जाए तो इनकी जो फेयर थी, इनकी जो सुविधाएँ थी वो बहुत ही कम पैसे पे बहुत ही अट्रैक्टिव थी। इसीलिए सभी कंपनीज़ में एविएशन के अपने जेट एयरवेज, स्पाइस जेट और जितने भी कंपनीज थे सबों में आपने देखा होगा प्रॉब्लम, बट इस कंपनी में अभी तक प्रॉब्लम नहीं आई है। IndiGo has become synonymous with the big time of, ठीक है, इनका बिजनेस क्या है तो आपको पता होना चाहिए। L L C segment, airlines industry, principal activities of the company compares air transportation which includes passenger and cargo services and providing related allied services including in flight sales. देखिए सर्विसेज क्या क्या ऑफर करती है, six E rewards, plan B, IndiGo cargo, charter services, special disability assistance, medical assistance, six E adds on. अभी आप इन सभी चीज़ों को हो सकता ना समझ पाएँ। ग्रुप बुकिंग है, सीट प्लस है, सिक्स ई टिफिन है, जो भी है, लेकिन कंपनी अच्छा काम कर रही है। मैं इस स्टॉक को इसलिए आपके सामने ला रहा हूँ, तो चलिए मैं दिखाता हूँ क्यों ला रहा हूँ। देखिए इनके बिजनेसेस हाईलाइट्स इसलिए दिखा रहा हूँ because इनकी रिजल्ट्स थोड़ी सी धीमी हुई थी, और धीमे होने की वजह क्या थी, तो धीमे होने की वजह थी इनके पास जो अभी डिक्लाइंस आए हैं, डिमांड्स डिक्लाइन हुए हैं सेकेंड वेव के लिए, आपको पता होना चाहिए पेंडेमिक, और एवरेज फ्यूल प्राइस 26% इम्पैक्ट हुआ है इनके प्राइस पे, इसीलिए इन सभी कंपनीज़ का जो अर्निंग्स है वो बहुत ज़्यादा फ्लैक्चुएट करता है, because ये totally depend on the crude, ठीक है, क्रूड ऑयल के ऊपर नीचे होने से एविएशन कंपनीज़ पे आ, जो है फ़ायदा और घाटा ये बहुत ज़्यादा फ्लैक्चुएट करता। इसके बाद the company witness steady recovery in a traffic till end of the Feb 2021, over one lakh eighty thousand customer travelling daily. The company posted R A S K total revenue net finance income per available seat kilometre of 3.26 in Q four F Y twenty one, declines ten percent, मतलब इससे ज़्यादा थी, थ्री पॉइंट टू ज़्यादा थी, पॉइंट थ्री टू ज़्यादा थी, ये कम हुई है। The company जो कैपेसिटी है टायर टू टायर थ्री के लिए make extend their regional performance, और ये सभी चीज़ें कम हुई है। ए टू थ्री एयरक्राफ्ट जो भी है, कार्गो बिजनेस सब डिक्लाइन होगा because covid-19 के वजह से। लेकिन आउटलुक क्या है, तो आउटलुक हम लोग देखेंगे, यहाँ पे कुछ बातें की गई है। Investment in fighter programme would help the company strength in product service and cargo segment. The company is replacing old CEO ठीक है, सीईओ को फिर से ले आया गया है। New and efficient NEO aircraft. The expected the passenger confidence come in line by the early 2021 July और इससे पहले। On the vaccination drive in the boosted and the case count decrease gradually. तो आप देखिए क्लियरली इस चीज़ को मेंशन किया गया क्योंकि रिजल्ट अभी हाल फिलहाल पे ही आई थी और ये सारी चीज़ें बताई गई है कंपनी के तरफ से। मैं अभी आपको सोर्सेस भी बताऊंगा कि मैंने ये कहाँ से आपको दिखाया है, because, uh, जो इनके हकदार हैं जिन्होंने इस रिपोर्ट को तैयार किया है उनका नाम तो लेना होगा, ठीक है। Pre Covid level the, the expects that would be hit the some domestic troubles against the F I Q I twenty three, मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ सकता है, 80% तक रीचिंग हो सकती है। Expected revenue rate to increase after Q one F I twenty two, मतलब 22 के क्यू वन के बाद में रफ्तार बहुत ज़्यादा बढ़ने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। तो, several affected due to the pandemic, it expect the cash burn rate of increase F I, F I twenty two, ठीक है। During the May 2021 the company received board approvals of fund raising 3000 crore through the Q I P qualified institutional placements. तो ये भी मंजूरी मिली थी। देखिए ये जो सोर्सेस लिया गया है, जो इन इस ये कॉनकल तैयार किया है वो है स्टॉकेज। स्टॉकेज के बारे में अगर आप नहीं जानते हैं तो ज़रूर जाके देखिए, आपको मिलेगा ये एप्लीकेशन पे भी और वेबसाइट पे भी। तो आप अगर विजिट करना चाहते हैं तो you can visit. इन्होंने इस, आ, ये फ्यूचर आउटलुक की जो, आ, <clears throat> बातें हैं इन्होंने कलेक्ट करके आ, एक जगह पे कलेक्ट करके दिखाया है, वही मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। देखिए इंडिगो को अगर आने वाले 2-4 महीने तक अगर समय दिया जाए तो आप खुद भी समझ रहे हैं कि ये सेक्टर कितना ज़्यादा प्रभावित हुआ था और लॉकडाउन खुलने से किन को फ़ायदा होगा। रेलवे का जो IRCTC आग लगा दिया, इंटर ग्लोबल एविएशन भी बहुत फास्ट मोमेंटम करता। मुझे 2000 तक के अप्रोच पे लग रहा है स्टॉक, अगर ये वो लेवल तोड़ता है तो जो मैंने आपको बताया 1700 समथिंग का है, तो फिर 2000 तक के जाने के पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा। ये मेरी एनालिसिस है, लेकिन मैं आपको फिर से कहता हूँ अगर आप इस पे स्टॉक पे पैसे लगाना चाहते हैं तो ज़रूर खुद की एनालिसिस एक बार ज़रूर कीजिएगा। मैं उम्मीद करता हूँ आपको बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो के माध्यम से दे पाया, इसीलिए कहता हूँ बिजनेस मॉडल और कंपनी की पूरी डिटेल्स लेने के लिए MARKET MOVER एक सफिशिएंट चैनल है जो, जो आपको बहुत सारी जानकारियाँ देती है। आप अगर दिल से हमें लाइक करते हैं तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि हमारी वीडियो कैसी लगी। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.